दोस्तों मैं जोतीश चारे डोक्तर संध्याप को स्वागत करती हूँ आश्टोसेज की यूट्यूब चानल पे और आशा करती हूँ कि आप बिल्कुल स्वास्तोंगे दोस्तों आज 18 अगस्त 2022 है आज की दिन की शुरुवात करते हैं आज के पंचांग सी आज गुरुवार् शुपक्ष है तिती है सक्तमी आठ बचकर 26 मिनट तक नक्षत्र भरणी है आठ बचकर 35 मिनट तक चंद्र राशी मेश है मेश मिथुन कर्प तुला ब्रिश्चिक कुम नई दिली के समय अनुसार दिशाशूल दक्षिन है अभी जीत मोरत है ग्यारा बचकर 58 मिनट से बारा से लेकिन मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि आजका महाँ उपाय रहेगा अगर आपके शारिक उर्जा नहीं है अगर आप शारिक उर्जा बहुत कमजोर महसमुष करते हैं यानि बोडी की रेजिस्टेंस पावर बहुत वीक फील करते हैं तो उसके लिए आपको क्या महा परिवार के सदस्य स्नेय देंगे और खयाव रखेंगे जिंदगी की हकीकत का सामना करने के लिए आपको अपने प्रिये को कम से कम कुछ वक्त के लिए भूनना पड़ेगा अगर यकीन करते हैं कि वक्त ही पैसा है तो आपको अपनी शम्ताओं को शीक्र पर पहुंचाने क कम्यूकेशन की शम्ता प्रभावशाली साबित होगी जीवन जाती से बहुत जादा उमीदे रखना आपको विवाई जीवन में उदासी की तरफ ले जा सकता है लगकी नमर आपका तीन है लगकी कलर आपका केसरिया और पीला है आज आपके लिए खास उपाय है सफेद काल कारों को पैसा उधार नहीं देना चाहिए जिन्हों ने आपका पिछला उधार अब तक वापस नहीं किया बच्ची की तवियत परिशानी का कारण बन सकती है थोड़ी कोशिश और करे आज भागे आपका साथ जरूर देगा क्योंकि यह आपका दिन है आज कारशेत्र में किसी पुराने काम की तारीश हो सकती है आपके काम को देखते हुए आज आपकी तरक्की भी संभव है कारोबारी आज अनुभवी लोगों से कारोबार को आगे बढ़ाने की सला नहीं सकते है चंद्रमा की स्थिति को देखते हुए यह का जा सकता है कि आज आपके पास काफ है आज आपके लेखा सुपाय है चकोर टुकड़े पर केसर लगा कर गुलाबी वस्तर में लपेट कर पूर्ग दिशा में जाकर सुर्योदे के समय निर्जन स्थान कर दिवाने से लाइफ अच्छी रहती है चलिए बढ़ते हैं दोस्तों मित्वंद राशी की तरफ इंसान से मिल सकते हैं जो आपको खुद अपनी जिंदगी से जादा चाहता होगा कामकाच के मामलों को सुलजाने के लिए अपनी हश्यारी और प्रभाव का इस्तमाल करें उन लोगों से मेल जोल बढ़ाने से बचें जिनके साथ आपका वक्त खराब होता है आपका जीवन खुशी से भरा अच्छा दिन है जो लोग अपने करीबियों और रिष्टेदारों के साथ मेंकर बिजनस कर रहे हैं उन्हें आज बहुत समझ कर कदम बढ़ने की जोरत है नहीं तो आर्थिक मुक्सान हो सकता है ऐसे दोस्तों के साथ बाहर जाएं जो सकरात्मक और मददग चात्राओं को आज अपने काम को कल पर नहीं चालना चाहिए आपको जब भी काली सबर्शंदने अपने काम को पूरा कर लें अपके लिए हितकारी इस बाब thi प्रबल संभावना है कि आपके आज अश्पास के लोग आप दोनों के बीच मत्वेत प्यादा करने का प्रयास क चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों सिंग राशी की तरफ सिंग राशी वालों धार्मिक और अध्यात्मी कुरूची के काम करने के लिए अच्छा देमें धनकी आज दिन भर होती रहेगी और दिन रनने के बाद आप बचत करने में भी सक्षम हो पाएंगे बच्चे आपके दिन को बहुत मुश्किल बना सकते हैं प्यार दुलार के हतियार का इस्तेमाल कर उन्हें समझाएं और अंचाएं तनाव से बचे याद रखे कि प्यार को पैदा करता है गलत प्यामी या कोई गलत संदेश आपका गर्म जोशी भरा दिन ठंडा कर सकता है कारे शेत्र में प आपका दो है लखी कलर आपका सिल्वर और सफेद है आपके लिए खाल सुपाय है लक्षमी जी की चालिसा वार्ती पढ़ने से प्रेंग संबंद मजबूत होंगे चलिए करने राशी की तरह बढ़ते हैं दोस्तों दूसरों की आलोचना करने की आपकी आदत के कारण आपक की बहुत आवश्यक्ता पड़ेगी लेकिन बीटे दिनों में किये गए फिजूल कर्च के कारण उनके पास पर्याप दन नहीं होगा दोस्तों के साथ शाम को गूमने बाहर जाए इससे आपको बहुत फायदा होगा प्यार के साकरात्मत संकेत आपको मिलेंगे अगर आप क आज आपको कुछ अनोखा उफार मिल सकता है लटी नंबर आपका एक है लटी कलर आपका नारंगी और सुनेरा है आज आपके लेखा सुपाय है गडेश वंदिर में लड़्यों का भोग लगवा कर गरीब लोगों में बाटने से आर्तिक पक्ष अच्छा रहेगा चलिए तुला राशी की तरह तुला राशी वालों हर इंसां को गवर से सुने आपको पुछ समस्या का समधान मिल जाए आज यदी आप अपने दोस्तों बिसात तो पैसा सोच समझ कर खर्च करें धन्हानी को सकती है अपने चैन में साफदानी बरते अच्छे दोस्त उस खजाने क बीना किसी को बताएं, आज आप अकेले वक्त विताने घर से बाहर जा सकते हैं लेकिन आप अकेले तो होंगे, लेकिन शांत नहीं, आपके दिल में आज की दिन कई चिंताएं होंगी, अगर आप अपने जीवन साथी की छोटी-छोटी बातों को नजर अंदास करेंगे तो उन्हें बुरा लग सकता है लग्की नमबर आपका तीन है लग्की कलर आपका केसरिया और पीला है आज आपके लिए खास उपाय है सफेद दोती काले किनारे वाली किसी सादू संद को दान में देने से आर्टिक से भी बेतर होगी चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों विष्चिक राशी की तरफ विष्चिक राशी वालों गर्बवती महिलाओं के लिए बहुत अच्छा दिन नहीं है चलते फिटे समय खासा ख्याल रखने की ज़रत है जो लोग काफी वक्त से आर्टिक तंगी से गुजर रहे थे उन्हें आज कहीं दन से लाब हो सकता है जिससे जीवन की कहीं परिशानिया दूर हो जाएंगी बच्चों को पढ़ाई पर ध्यान लगाने की और बविश्य के लिए योज़ा मराने की ज़रत है रोमांस आपके दिल दिमाग पर छाया रहेगा क्योंकि आज आपकी मुलाकात अपने प्रिये से होगी मुश्किल मामलों से बचने के लिए आपको अपने संपर्क उप्योग करने की ज़रत है दिन की शुरुआत बले ही थोड़ी ठकाव रहे लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपको अच्छे पल मिलने लगेंगे दिन के अंत में आपको अपने लिए समय मिल पाएगा और आप इसी करीबी से मुलकात करके इस समय का सदुप्योग कर सकते हैं बिना जाने कुछ ऐसा खास काम कर सकता है जिसे आप कभी बुला नहीं पाएंगे लखी नमबर आपका पांच है लखी कलर आपका हरा और करते हैं उन्हें आज के दिन अपने किसी करीबी की कोई सलह मिल सकती है जिससे उन्हें आर्थिकलाव होने की संभावना है आपके जीवल साथी की सेहत तनाव और चिंता का कारंग बन सकती है प्रेमी एक दूसरे की पारिवारिक भावनाओं को समझेंगे मुश्किल मामलों चली बढ़ते हैं तो से बचने के लिए आपको अपने संपर्प उपयोग करने की जरुरत है उफीस से जल्दी घर जाने का प्लान आज आप ऑफिस पहुझकर ही कर सकते हैं गर पहुचकर आप मुवी बेखने या किसी पार्किने के लोगों के साथ जाने का प्लान बना सक लक्की नंबर आपका दो है लक्की कलर आपका सिल्वर और सफेद है आज आपके लिखाव सुपाय है गमलों में काले सफेद मारवल के दाने रखने से पारी बारी खुश्य बढ़ेंगी चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों मकर राशी की तरफ अपने मानसिक स्वास्ते पर ध्यान दे जो अध्यात्मिक जीवन के आवश्यक है मस्तिश्क जीवन क्या द्वार है क्योंकि अच्छा बुरा सबकुछ इसी के माध्यम से आता है यही जिंदगी की समस्या दूर करने में सायक से दोता है और सही सोच से इंसान को अलोकित करता है बाकित दिनों के मुकाब क्किछ कि मुट्चिन है के घर वाले शिकायत करते हैं घर Нबालों को परयाप समय देने के वारे में सोच सकते हैं लेकिन एन वक्त पर किसी काम क्या जाने की वेजे से यह नहीं हो पाएगा खराब मिज़ाज के चलते आज आप मैसूस करेंगे कि आपका जीवन साथी आपको बेवजा तंग कर रहा है लखी नमबर आपका दो है लखी कलर आपका सिल्वर और सफेद है आज आपके लिए खास उपाय है काले सफेद वस्तर में लोहे की पांच कील वर चुना लपेड कर जल प्रवाइद करने से प्लेन सब्बंद अच्छे रहेंगे चलिए कुमराशी की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों कुछ लोग सोच सकते हैं कि आप नया सीखने के लिए काफी उम्र दराज हो चुके हैं लेकिन यह सक्चाई से बहुत दूर है आप अपने तेज और चक्रिय दिमाग की वज़े से कुछ भी असानी से सीख सकते हैं जमीन या किसी प्रॉपर्टी में निवेश करना आज आपके लिए घातक हो सकता है जितना हो सके इन चीजों में निवेश करने से बचे परिवार के सदस्यों के साथ कुछ अराम के पन बिताएं आज आप इश्क की चाष्टी जिंदगी ने घुलती हुई नहीं परियोजनाओं और कामों को अमली जमा पहनाने के लिए बेतरिन दिन हैं परिवार की जरुतों को पूरा करते करते आप कहीं बार खुद को वक्त देना बूल जाते हैं लेकिन आज आप सबसे दूर होकर अपने आपके लिए वक्त निकाल पाएंगे वेवाई जीवन अब आर्थी का पाठ करने से आर्थिस्पिती अच्छी रहेगी चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों आखरी यानि की मींग आशी के तरफ एक अध्यापिक व्यक्ति आशिरवाद की वर्शा करेगा और मन की शांती लीकर आएगा आज किया गया निवेश आपकी कर सकता है जो आपके दिमाग पर दबाव और बढ़ा देगा आप पाएंगे कि आज लंबे वक्त से अटके कई सारे चोटे चोटे लेकिन एहम काम आप निप्टाने में काम्याब हो रहे हैं आज आप सारे रिष्टों और रिष्टेदारों से दूर होकर अपना दिन किसी ऐसी जगा पर बिताना पसंद करेंगे जहां जाकर आपको शांती प्राफ्त होती है अगर आपके जीवन साती की सेहत कर चलते किसी से मिलने की योजना रद हो जाए तो चिंता ना करें आप साथ में अधिक समय व्यतीत कर सकेंगे लग्की नमबर आपका 6 है लग्की कलर आज आपके लिए खास उपाय है गरीब करने हों में चॉकलेट बाट में से प्रेम संबंदों में व्रिद्धी होगी तो दोस्तों आज का महा उपाई रहेगा अपनी उर्जा बढ़ाने के लिए और अपना मनोबल बढ़ाने के लिए और अगर आप महसूस करते हैं कि आप काम करने में उतने जादा सक्षम नहीं रहे हैं तो आपको क्या उपाय करना चाहिए आपको मंगलवार के दिन हनुमान जी के कंदे सेतिलक लेकि अपने मस्तक पर करना है इससे आपका मनोबल भी बढ़ेगा आपकी उर्जा शक्ति आपकी शारिरिक उर्जा शक्ति बढ़े For regular updates, follow our Instagram page right now.